गीता में अर्जुन को स्वयं भगवान कह रहे हैं कि उस परमेश्वर की शरण में जा, उसके लिए उन संतों के पास जा जो तत्वदर्शी हो। इसी प्रकार हजरत मोहम्मद को उनका अल्लाह कह रहा है कि कोई और पूर्ण परमात्मा है, उसको पाने के लिए उन तत्वदर्शी संत की तलाश कर। वो प्रभु कौन है, ये जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
इतने में वो तेजों में शरीर जो था वाला जो शरीर यूं का यूं जिंदा महात्मा के शरीर में प्रवेश हो गया और जिंदा महात्मा का जो नूर था एकदम उतना ही तेजों में शरीर हो गया और चंवर अपने आप होने लगा। तब परमात्मा ने कहा था इस आदरणीय गरीबदास साहिब जी को कि बच्चा मैं पूर्ण परमात्मा हूं, सब ब्रह्मांडों का रचनहार हूं, मेरा नाम कबीर है, वेदों में मुझे कबीर देव भी कहा है। कबीर साहब ने कहा वेद मेरा भेद है, मैं ना मिलो वेदन माही, और जौन वेद से मैं मिलूं वो वेद जानते नहीं। ये चारों वेद मेरा गुणगान करते हैं, उसमें मेरा कबीर देव नाम है। और मैं बनारस के अंदर काशी में धानक रूप में जुल्हाए की भूमिका करके आया हूँ, 120 वर्ष रहा था वहां पर। तब मैंने रामानंद जी को शरण में लिया और नानक जी को शरण में लिया। ऐसी बहुत सी सारा महापुरुषों की जानकारी दी। उनके गरीबदास जी के अंतःकरण में वो यथार्थ ज्ञान सारा फीड कर दिया और आंखों देखा जो गरीबदास जी ने वो खुद अपने ग्रहण किया, अनुभव की वाणी में लिखा। फिर परमात्मा ने कहा कि गरीबदास जा बेटा तू नीचे जा, देखो तेरे शरीर को जलाने की तैयारी कर रहे हैं। घर वालों ने क्या देखा, पालियों ने कुछ देर ग्वालों ने देखा कि दो ढाई तीन घंटे हो गए, भगत अकेला बैठा है, बाबा जी गायब हैं, शरीर नीचे रह गया था गरीबदास जी का। उन्होंने जाकर हिलाया डुलाया, आवाज लगाई, वो गिर गया, मृत जान लिया। गांव वाले उठा करके गांव में ले आए, चिता पर रख दिया शाम के समय अंतिम संस्कार के लिए। तब परमात्मा ने कहा गरीबदास जा बेटा अब तू वापस, तेरे शरीर को स्वाहा करने वाले हैं।
गरीबदास साहिब जी बालक थे, उन्होंने कहा भगवान मुझे यहीं रख लो, उस गंदे लोक में मत भेजो। तो गरीबदास जी से परमात्मा ने कहा, कबीर जी ने, सतपुरुष ने, कि बेटा तुम वापस जाओ, मेरा गवाह बनो और मैं तेरे साथ रहूंगा, तुम ऐसे नहीं रह सकते। आप जब यहां से गए आप पुनः से परिपूर्ण थे और उतने ही भक्ति की शक्ति तुम्हारे अंदर फिर से हो जाएगी, तुम यहाँ सको। अब तो मैं अपनी पावर से लाया हूं तुझे, वापस जाओ, ये सतनाम और सारनाम तुझे बता दिया, आप सेवन करो, इसको लिख दो वाणी में, अन्य अपने अनुयायियों को केवल ये पांच मंत्र देना। कौन से? जो आपको कमलों वाले दिए जाते हैं, केवल ये पांच नाम गरीबदास पंथ में चलते थे। और आप जाओ, विलंब मत करो, आज्ञा का पालन करो। आने वाले समय में आप अपना अनुभव लिख कर रख जाना, तेरे भाई बहन बच्चे तेरे इस वाणी को आधार बनाकर मुझे पहचानेंगे, विश्वास करेंगे, उनका कल्याण हो जाएगा। तब गरीबदास जी वापस आए और एकदम उठ खड़े हुए चिता के ऊपर से ही, और ये वाणी बोलने लगे, हम सुल्तानी नानक तारे दादू को उपदेश दिया, जात जुलाहा भेद न पाया ये काशी माहे कबीर हुआ। अनंत कोट ब्रह्मांड का एक रति नहीं भारे, सतगुरु पुरुष कबीर हैं ये कुल के सर्जनहारे। परमात्मा को सतलोक में देखा, जो यहाँ से जिंदा महात्मा के रूप में आए थे। तब गरीबदास जी ने अपनी वाणी में परमात्मा की महिमा कलम तोड़ लिखी है और परमात्मा कबीर जी से प्राप्त उस यथार्थ ज्ञान का इसमें वर्णन किया है। थोड़ी सी थोड़ी सी झलक आपको उस अमृत ज्ञान की देते हैं। क्या बताते हैं कि भेड़ पूछ को पंडित पकड़े, ये भादो नदी बिहंगा, गरीब दास वो भवजल डूबे, नहीं साध सत्संगा। गरीबदास साहब जी कहते हैं कि भेड़ पूछ को पंडित पकड़े, ये भादो नदी बिहंगा, गरीब दास वो भवजल डूबे, जिनको नहीं मिला साध सत्संगा। जैसे भादुआ महीना, भादुआ का महीना होता है भाद्रपद, उसमें वर्षा बहुत अधिक होया करती थी और सभी छोटी मोटी जो दरिया हैं, जो दरिया हैं ये फुल स्विम पर ओवरफ्लो होकर किनारों को टच करती हुई चला करती हैं, भरकर चल पड़ती हैं और ऐसे चक्कर काटता हुआ उनका जल बहुत वेग से चलता है।
तो गरीबदास जी कहते हैं कि आप जी ने सतलोक जाने के लिए इतनी दरिया को पार करना है, इतने भयंकर जलयुक्त, और उससे पार करने का साधन ये पंडित अर्थात भवसागर से भवदरिया से पार होने के लिए जो वे ऑफ, जो method of worship, way of worship, पूजा का जो मार्ग है, विधि है, वो जो तुम्हारे गुरुओं ने, पंडितों ने, ब्राह्मणों ने बताई है, वो तो ऐसी है जैसे उस भादों के महीने में पूरा पूर्ण रूप से परिपूर्ण होकर बह रही दरिया को पार करने के लिए कोई कहे कि भेड़ की पूंछ पकड़ और दोनों घुस जाओ दरिया में, ये भेड़ तुझे पार कर देगी। वो, वो स्वस्थ विधि नहीं है, वो तो डुबोने वाली है। नौका, उसके लिए नौका चाहिए, अच्छा उसका खेवट चाहिए, ताकि वो भंवरों से बचा करके और दरिया से पार कर सके। तो वो पूर्ण संत की आवश्यकता है। राम नाम सही हो, सतभक्ति हो, वो नौका है राम नाम की। तो कहते हैं भेड़ पूछ को पंडित पकड़े, ये भादो नदी बिहंगा, गरीब दास वह भवजल डूबे, जिनको नहीं साध सत्संगा। फिर बताते हैं मन मान सरोवर गंगरे, जहां से बिछड़ा वहां मिलाऊं, तुम सुनो शब्द पर संग रे। मन मान सरोवर गंगरे, जहां का बिछड़ा तहां मिलाऊं, तुम सुनो शब्द पर संग रे। गरीबदास साहब जी कहते हैं कि मन ये मान सरोवर गंगरे, सतलोक जो है वो असली स्थान है तेरा, और जहां से तू बिछड़ा है तुझे वही मिला दूं, तू मेरे वचन सुन ले, मेरा ज्ञान सुनो। अपने आत्माओं, ये जो अधूरा ज्ञान हमें प्राप्त है ये परमात्मा के विचार सुनने नहीं देता। जैसे एक बहन कह रही थी कि किसी परमात्मा की बेटी ने यहाँ से उपदेश प्राप्त, बहन ने अपनी सहेली से कहा कि इस समय टीवी पे हमारे गुरु जी का प्रोग्राम आता है, वो देखना। तो उसने अपनी सहेली के कहने से टीवी ऑन किया और उस समय उसका दुर्भाग्य था और ज्ञान का अभाव, उसने क्या सुना कि तीन देव की जो करते भक्ति, उनकी कदे ना होवे मुक्ति, और ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति से मोक्ष नहीं हो सकता। उसने ये शब्द सुन दिया। जब वह टीवी बंद, दो तीन दिन पाछे उस बहन ने फिर पूछा कि तू सुन, आप सुनती हो क्या मैं हमारे गुरुजी का सत्संग? ने बोली कद्दे भी ना सुनो। <laughs> वो तो ऐसा गलत बात कहे हैं, क्या कहते हैं कि नो के फिर तीन देव की जो करते भक्ति उनकी कदी ना हो मुक्ति, मत कृष्ण जी की पुजारण हो। तो पुणात्मा, तो यहाँ परमात्मा कह रहे हैं तुम हमारे शब्द का प्रसंग पूरा सुनो और फिर बात समझ में आएगी। तुम तो एक छोटी सी बात न सुन के बिदक जाते हो, गहराई से सुनो। क्यों कहा है इसने इतने दिन हो गए, आज से पहले कोई कह के दिखाता कि इनकी भक्ति ना करना सरेआम। ये जो राधा स्वामी धन सतगुरु वाले हैं, इन्होंने खुल के कुछ नहीं बताया, आप अपनी बताएंगे, लोग उनके पीछे लगेंगे। और दास ने तो सबके इतिहास दिखाए हैं कि ये नहीं करना, ये नहीं करना, ये करना, बस। और प्रमाण दिया है कि ये कहीं प्रमाण ही नहीं है इनकी भक्ति करने का। तो यहाँ परमात्मा कह रहे हैं गरीबदास साहब जी, मन मान सरोवर गंगरे, जहाँ का बिछड़ा तो मिलाऊं, सुनो शब्द पर संग रे। दने गंगा बामे जमुना, मध्य सरस्वती रंग रे। कल बिस कुसमल मोक्ष होत हैं, ये पल पल पर भी अंग रे। कहते हैं ऐसा सिमरण देंगे आपको श्वास उश्वास का। उस जैसे गंगा में नहाने जाते हो, कभी जमुना में नहाने जाते हो, कहीं सरस्वती की आस लगाए बैठे हो, ये श्वास के सिमरण तय आपका श्वास का सवर जो दास देता है नाम, कभी दायां चल रहा है कभी बायां चल रहा है, और सरस्वती बीच में सही उतर जो तीसरा चल है वो तो खुल खुलेगी, तीसरा जो इस संबंध अपने आप खुल जाएगा, इसमें धक्का करने की जरूरत नहीं, इसका मंत्र में ऐसी शक्ति है। तो कहते हैं दाने गंगा ये तो इला है, और बहने बाम में जमुना समझ ले, और बीच में सरस्वती तुम बताओ सो वो जो दसवां द्वार वहां से स्टार्ट होगा, खुलेगा, दसवें द्वार का उरला रास्ता है, उरला गेट। तो कहती सिमरत है तुम रोज गंगा जमुना नहाओ, पल पल पर भी अंगरे, पल पल में वो तो बारह वर्ष में पर भी लागे कुंभ की, अरे के पल पल पर भी अंगरे, एक पल पल में पर भी लो, सांस सांस में नाम जपो, व्यर्था सांस ना खो, ना जाने श्वास को आवण हो कि ना हो। फिर कहते हैं कल बिस कुसमल मोक्ष होते हैं पल पल पर भी अंगरे, सभी पाप प्रकार के घोर से घोर पाप भी सिमरनते तो मेरे तुम्हारे नाश हो जाएंगे। कल बिस कुसमल पाप। काशी करवत काहे लेत है, बिना भजन नहीं डंगरे। कोट ग्रंथ का यही अर्थ है, करो साध सत्संग रे।
क्या बताते हैं कि काशी करवत काहे लेत है, बनारस में जाके कहते क्यों अपनी गर्दन कटवाता है। पुण्यात्माओं, इतना जबरदस्त जुगाड़ कर रखा था इन अज्ञानियों ने, और आत्मा उसी दिन से परमात्मा की चाह में भटक रही है। इसको जिसने भी कोई जैसा भी परमात्मा पाने की विधि बताई, कितना कठिन से कठिन है इसने वो भी स्वीकार किया। एक बार काशी के ब्राह्मणों ने, नकलियों ने क्या ज्ञान देना शुरू किया कि जो काशी में मरता है, काशी शहर में शरीर छोड़ता है, वो सीधा स्वर्ग जाता है, और जो मगहर मरता है उसकी मुक्ति नहीं होती, वो गधे की योनि में जाता है। परमात्मा कहा करते भाई सत भक्ति करो, चाहे काशी में मरो और चाहे मगर में मरो, कहीं पर भी शरीर छोड़ोगे तुम उसी स्थान पर जाओगे जो सत साधना तुम कर रहे हो। ये भूल है तुम्हारी। पर वो नहीं माना करते, विरोध किया। तो ये बातें ज्ञान सुनकर सभी बूढ़े बुजुर्गों ने कहा अपने बच्चों से कि बच्चों, बेटा, विशेषकर ये बढ़िया लोग इन ब्राह्मणों से ज्यादा प्रभावित रहे हैं। तो उन्होंने कहना सुना उनके बुजुर्गों ने कि बच्चों हमने मरना तो है बेटा, और कहते हैं गुरुजी बता रहे हैं काशी में मृत्यु हो जाए तो स्वर्ग मिल जाएगा, हमारा उद्धार हो जाएगा। तो बच्चे भी सोचते हैं माता पिता का उद्धार होना चाहिए, तो वहां अपना कमरा लेकर बच्चों माता पिता के लिए वहां कोई नौकर नाकर छोड़ने लगे कि यहाँ विचार भी सुनते रहिए गुरुजियों के, और अंतिम समय है आप यही प्राण त्याग दियो। तो उन पंडितों ने सोचा कि भाई यदि हम इनको अपने घर रख लें, प्रत्येक यजमान को एक एक गुरु दस दस पांच पांच हो जाएंगे, नाम रख लेंगे तो सारा कुछ खर्चा भी हमें मिलेगा, वो पैसे भी मिलेंगे, किराया किराया भी हमें मिल जाएगा। इस उद्देश्य से उन्होंने अपने क्षेत्र के सभी बुजुर्गों को अपने ही घर पर रखने का आदेश दे दिया कि हम रख लेंगे, यहाँ रह जाए, खाना खा लेंगे, हम भी खाएंगे, ये भी खा लेंगे। उनको पता था कि श्रद्धालु पैसे देंगे ही देंगे, तो उन्होंने अपने पिताजी के खर्चे के भी पैसे गुरुजी को देने शुरू कर दिए। इस लालच में उनने वो आफत मोल ले ली। बूढ़ा और बुढ़िया थे दो ना घर में, तो पूरा परिवार उससे की देख रेख में लगा रहा करे। जब बीमार से मार हो जाए तो बुढ़ापे में जब बीमारी आप पे आ जाया करे बिना बुलाई, तो एक का दो बुढ़ा मुश्किल हो जाए संभालना, और उन्होंने तो दस दस पाल लिए लालच में। फिर उन नकलिया ने के स्कीम बनाई वो गुरुआ ने कि अब यह तो बात बिगड़ गई, अब ये तो आन लग रहे हैं, पता नहीं सौ सौ भी हो जाएंगे या तो हम कैसे रोटी पवाएंगे रोज इनकी। तो उन्होंने क्या स्कीम बनाई, एक गंगा के किनारे काशी में एक ऐसा गुफासी बना ली ईंटों की ऐसे, और जमुना गंगा के कति किनारे पर पक्का घाट सा बना के, और उसके ऊपरले सिरे में जैसे नु बना दी, उसमें ऐसे क्रोध छुपा दिया ऊपर, और दूर से उसकी हैंडलिंग बना दी, सौ सौ फुट दूर बोझड़े बाजड़ा में रस्सा बांध दिया ऊपर ऊपर, एक नीचे से पुलिस ही बना करके। तो सब उन्हें फिर एक अफवाह फैला दी कि जो शीघ्र स्वर्ग जाना चाहता है उसके लिए परमात्मा की तरफ से एक क्रौत आता है। क्रौत जैसे आपने देखा होगा लकड़ चीरण के आरी सी हुआ करो, लंबा, बहुत लंबा होता है, दो तरफ से पकड़ के चलाते हैं उसको ऐसे ऐसे। वो क्रौत आता है जो उससे गर्दन कटवा लेगा उसको शीघ्र मोक्ष प्राप्त हो जाए, स्वर्ग प्राप्ति हो जाएगी। अब बूढ़े क्योंकि ज्ञान सुन सुन के भगवान की आत्मा जाग तो जाती ही है कि अभी मृत्यु तो होनी है। और फिर उनसे पूछा करते क्या पंडित जी गुरु जी कोई दर्द होता है क्या? नहीं नहीं, भगवान के क्रोध में दर्द कैसा, पता भी नहीं लगता है। तो उन्होंने सोची रही तो बात है कोई ना, भगवान का क्रोध है। तो अब क्या किया, उसकी फीस रख दी, भाई पचास रुपए का हमने पुण्यदान करना पड़ेगा, यानी दस रुपए का पुण्यदान करना पड़ेगा जब वो क्रोध आवेगा। तो सबकी दस दस रुपए फीस रख दी। हकीन कहती टकट कट जाएगी, थारा पीछा छूटेगा और पैसे भी मिल जाएंगे। इस उद्देश्य से उन्होंने क्रोध का वो हत्था जोड़ दिया, मानस काटने का, मनुष्य काटने का, कसाई वाड़ा शुरू कर दिया। और श्रद्धालुओं ने वो भी स्वीकार कर लिया। कति इतनी जबरदस्त श्रद्धा बन गई। अब जिसका दर्द होए उसका आसपास तक रहने नहीं दे, वो दर्द होने का समय नहीं मिले, एकदम कड़क दे कर दे जो कर कसाई बकरे का अटैक करे। वो बताने तो रहे आके मेरा दर्द होया कि ना होया। तो कहने का भाव ये है कि हमने वो भी स्वीकार कर लिया। तो यहाँ कहते हैं कि काशी करवत काहे लेही, बिना भजन नहीं डंगरे। कोट ग्रंथ का यही अर्थ है, करो साध सत्संग रे। करोड़ ग्रंथों का एक अर्थ है कि बस जैसे साध सत्संग करो, संत का संग करो, सत्संग सुनो। जैसे पवित्र श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर चार के श्लोक नंबर बत्तीस में कहा है कि सच्चिदानंद घन ब्रह्म ने, यानी परम अक्षर ब्रह्म ने, सत्य पुरुष ने अपने मुख कमल से कुछ ज्ञान बोला होता है, वो तत्व ज्ञान है। उसके अंदर परमात्मा के पाने की सभी धर्म कर्मों की विस्तार से व्याख्या होती है, वो तत्व ज्ञान है। चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कहा कि अर्जुन तू उस तत्व ज्ञान को तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझ, उनको दंडोत प्रणाम करने से, कपट छोड़कर नम्रतापूर्वक प्रश्न करने से वह तत्वदर्शी संत तुझे उस तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे। और यही यजुर्वेद अध्याय नंबर 40 के श्लोक नंबर 10 से लेकर 13 तक स्पष्ट किया है। विद्वान और, और अविद्वान किसे कहते हैं। एक भाषा को जान लेता है किसी विशेष को तो उसको तुम विद्वान कह देते हो, और जिसको अक्षर ज्ञान नहीं उसको तुम अविद्वान कहते हो। विद्वान और अविद्वान की परिभाषा भी वो तत्वदर्शी संत बताओगा। भगवान कैसा है, कोई तो उसको संभवात माने जन्म लेने वाला, कुछ असंभवात वो जन्म लेता ही नहीं, निराकार ऐसा मानते हैं। वो कैसा है ये ज्ञान भी तत्वदर्शी संत बताओगा, उसने पूछो सुनो। और यहाँ गरीबदास जी कह रहे हैं, वही प्रमाण दे रहे हैं, काशी करवत काहे लेही, बिना भजन नहीं डंगरे। और कोटि ग्रंथ का यही अर्थ है, करो साध सत्संग रे, परम संत का संग करो। और महात्मा कबीर जी ने तो यहां तक व्याख्या करी है, अपनी महिमा आप बतावें। कबीर राम बुलावा भेजिया, दिया कबीरा रो, जो सुख है संत के संग में वो बैकुंठ में न हो। बैकुंठ में तो वह आग लाग रही है जो यहाँ पृथ्वी पर लग रही है, छोटे और बड़े की, निर्धन और धनी की। जो घनी भक्ति करके चला गया उसको ऊंच पद मिल गया, थोड़ी भक्ति कर रहा है वहां कोई कलर कलर लग गया, वही न्यू की न्यू बकवादे हैं। तो परमात्मा कहते हैं राम बुलावा भेजिया कि चलो स्वर्ग में। कबीर साहब हमें बताना चाहते हैं कि आपकी एक दिन ऐसी दशा हो जाएगी कि हमने स्वर्ग ना चाहिए, बाढ़ में जैसा स्वर्ग जो हमारी पूंजी नाश करे, यही गधे बनते रहे हम। तो जो सुख है संत के संग में, साध के संग में, तत्वदर्शी संत के संग में, वो बैकुंठ में ना हो। अब कहते परानंदनी पारख लीजे, मूल मंत्र ओम अंगरे, गायत्री गलतान जान है सोहम सुरती सुहंगरे। अब इसमें उस सतनाम के मंत्र का भी बताया है। गरीबदास जी कह रहे हैं कि चारों वेदों को पढ़ ले और एक ओम नाम जाप कर ले। उन चारों वेदों के पढ़ने का इतना लाभ नहीं जितना ओम नाम के जाप का है।
तो कहने का भावार्थ है कि सदग्रंथों में जो सब कुछ ज्ञान दे करके निष्कर्ष बताया है कि इस मंत्र के जाप से मोक्ष होगा, तो वो जड़ी है, वह जड़ी खाने से लाभ होगी, जड़ी के गुण पढ़ने से नहीं। गुणों को पढ़ने से तो ज्ञान होगा कि इसमें ये लाभ है, ये यही एक जड़ी है, इतना। तो फिर कहते हैं रग यजुसाम ये अथर्व बाखें, अरता में नाम मूल नहीं राखें। ये पंडित जी कहते हैं, ब्राह्मण गुरु आचार्य शंकराचार्य ऋषि महर्षि चारों वेदों को तो घोट लेते हैं, कंठस्थ याद कर लेते हैं, और उसमें जो विशेष वस्तु है मंत्र जो जाप करने का, उसको मूल नहीं रखते, उसको आधार नहीं मानते। रग यजुसाम अथर्व भाखें, उनको तो बोलते रहते हैं चारों वेदों को, और जा में मूल नाम नहीं रखें, मंत्र को आधार नहीं मानते वो लोग। जैसे हमारे को मूर्ख बना रखा था इन्होंने, ब्रह्म गायत्री, एक गायत्री मंत्र दे रखा था, गायत्री मंत्र, और वो यजुर्वेद अध्याय नंबर 36 का मंत्र नंबर 3 है, एक श्लोक है, और उसका आगे ओम ही न खुद ला दिया। <laughs> या भी गलती कर रखी है, क्योंकि भगवान कोई बालक थोड़ा ही है, उसने कसर छोड़ दी ओम लान की। जब ज्ञान भगवान ने दे रखा है, ये मानते हैं वेदों का ज्ञान भगवान ने दिया, परमात्मा, तो परमात्मा ने जो अक्षर लिख दिया उसमें एडिशन और घटान की जरूरत नहीं, आवश्यकता नहीं, वो मूर्ख है उसमें कोई और कोई ऐड करे या उसमें तो काटे पीटे। जैसे एक पिस्टन बना रखा है कंपनी ने, मोटरसाइकिल, कार, गाड़ी जो भी जिसका, और उसको एज it is he fit करना बुद्धिमत्ता है, उसमें कोई और नट वेल्ड करके छोटा मोटा, और कोई नहीं होगा देखा भी ज्यादा वर्केबल हो गया, उसने तो नाश कर दिया, वो तो मूर्ख आदमी है, उसका उसने बैठा बैठा दिया, उसके तो फिट नहीं हो सकता। तो परमात्मा का की महिमा है वेद, और ओम नाम है ब्रह्म का, और महिमा है परम अक्षर ब्रह्म की। अब प्रधानमंत्री का आगे और कोई मंत्री लिख के भेज दे, मंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, पहले तो वो एप्लीकेशन स्वीकार नहीं हो, वापस भेज देंगे, ये तो मुख्यमंत्री का जाएगा, भेजो इसको। तो प्रधानमंत्री का आगे मुख्यमंत्री लिखने में तो सारा काम बिगाड़ दिया तुमने। ये मूर्ख इसने ये बिना पता मैं प्रधानमंत्री हूँ या मुख्यमंत्री। वो एक गायत्री जाप बताया करते हैं, वेद का एक मंत्र, इसको 1 लाख बार जाप कर लो। पुण्यात्माओं, अकल का टोटा था यो, हमारे अंदर ज्ञान नहीं था, इसे वह हमने गुरु मिले थे।
अब जैसे वेदों में परमात्मा की महिमा है उनके मंत्रों में, जैसे बिजली है और बिजली के गुण लिख रखे हैं किसी कागज पे, या पंखा चलाती है, ट्यूबवेल चलाती है, दूध रिड़क देती है, दूध बिलो देती है, हैं, और जो है उस अंधेरे को उजाले में बदल देती है। तो ये गुण हैं, इस ये बिजली के गुण हैं। और उसकी कोई चौपाई बना ले, उसका कोई दोहा बना ले या कविता बना ले उसकी, और उसने गाए जा कि एक लाख बार पढ़ लो इसने, पर तू पंखा चलाती है, तू दूध भी रड़क देती है, नीचे से जल निकाल देती है और अंधेरे को उजाले में बदल देती है, मंडिया रह एक लाख बार पढ़ ले और कनेक्शन लेवे नहीं। वो तो ज्ञान कराता है, वो गुणों की जो बुक है कि बिजली में ये गुण है और वो गुण प्राप्त होंगे तो उस समय जब आप कनेक्शन ले लोगे। अब कनेक्शन लेने के बाद वो गुण तो याद रखने पड़ेंगे कि ये पंखा इस बटन से चलेगा और मोटर इससे चलेगा और एसी इससे चलेगा और भाई कूलर इससे चलेगा। वो गुण तो या, याद रखने पड़ेंगे, लेकिन कनेक्शन बिना लाभ मिले को नहीं। तो पुण्यात्माओं, जो गायत्री मंत्र है ये तो एक मंत्र है, एक श्लोक है, इसमें तो अठारह हजार के आसपास मंत्र है तीन चारों वेदों के। तो वो एक के पढ़ने से क्या होगा, वो तो ज्ञान तो होया भगवान का, लेकिन वो लाभ मिलेंगे इस दास के पास है वो कनेक्शन, ये लाइनमैन है उस परमात्मा का, यो देगा अपना वो कनेक्शन। उसके लिए बताते हैं, अजप्पा जाप जपो निस्वास रे, जीत चलो जम जंग रे, गरीब दास दर्शन देवा की देख भया चतभंग रे। ओए होए। गरीबदास जी कह रहे हैं कि अजप्पा जाप जपो निस्वासर, जो सतनाम का आपको दे रखा मंत्र वो अजप्पा जाप है, श्वास श्वास से जाप करना होता है। और जीत चलो जम जंग रे, इस काल के साथ ये युद्ध जीत चलो इस सतनाम के हथियार से। और गरीब दास दर्शन उस परमात्मा के देख के होया मन चत भंग रे। कहता मैं तो आश्चर्य में पड़ गया, भगवान कोई और था, हम मान किसको रहे थे। तो पुण्यात्माओं, इसमें कहा कि मन मान सरोवर गंगरे, जा का बिछड़ा तहां मिलाऊं, सुनो शब्द पर संग रे। तो आज का जो सत्संग प्रारंभ हुआ था कि आप इस नमक की मार्केट के बोरियों में और उस बूरा की मंडी को छोड़कर आ गए नमक के मंडी में। यहाँ आप बूरा का जो है टेस्ट खोज रहे हो, ये उसी मार्केट में ले चलूंगा आपको जहां पर वो टेस्ट आपको प्राप्त होगा, वो सर्व सुख प्राप्त होगा। इस दास के पास वो ओरिजिनल साधना है, इसको ग्रहण करो, अपना कल्याण कराओ। सत साहिब सत सत। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सारी सृष्टि के रचनहार कबीर परमेश्वर जी, ये हम सभी आत्माओं के जनक हैं। हम सभी जीव जितने भी इस काल के लोक में निवास करते हैं, पशु पक्षी जितने भी जलचर हैं और मानव हैं, देव हैं, ये सभी आत्माएं उस परम अक्षर ब्रह्म उस कबीर भगवान की है। वो कबीर परमात्मा कौन है? जिनके गुण वेद भी गाते हैं, जिनकी महिमा कुरान शरीफ भी बतलाती है, जिनकी महिमा प्रत्यक्ष दृष्टा संतों ने भी की हुई है, वो कौन है? अनंत कोटि ब्रह्मांड का एक रति नहीं भारे, सतगुरु पुरुष कबीर हैं कुल के सिरजनहारे। हम सुल्तानी नानक तारे दादू को उपदेश दिया, जात जुलाहा भेद न पाया वो काशी माहे कबीर हुआ। जुलाहा कबीर, दानक कबीर, ये परम अक्षर ब्रह्म है। पुण्यात्मा, हम परमात्मा की परिभाषा का कैख भी नहीं समझ सके आज तक, जब तक ये तत्व ज्ञान हमें प्राप्त नहीं हुआ था। हमें ये तत्व ज्ञानहीन संत ऋषि महर्षि आचार्य शंकराचार्य जो भी भगवान की सतीथि बताते, हम सहर्ष स्वीकार कर लेते थे। पुण्यात्माओं के आंखों में आंसू आते थे भगवान की चर्चा सुनकर, लेकिन वो काल की महिमा सुनाया करते थे।
और नाम भगवान लेते थे। आत्मा अपने पिता से जब से बिछुड़ी है, ये महाकष्ट उठा रही है। अभी पुण्यात्माओं आप इस ज्ञान से पूर्ण रूप से परिचित नहीं हुए हो, जिसमें आपकी बुद्धि इतनी मैच्योर हो जाएगी कि आप प्रत्येक संकेत को समझने लग जाओगे, तब आप परमात्मा को अच्छी तरह जान जाओगे। अभी तो आप ऐसी स्थिति में हैं जैसे कोई बालक उठा कर किसी पेन को और कहता है पिताजी ये क्या है, तो पिताजी कहता है कि बेटा ये पेन है। वो कहता है, पिताजी कहता पेन है, या दादाजी जो भी जिससे वो पूछ रहा है। फिर कहता है, वो फिर बताता है ये पेन है। तो वो ए कहता कहता उसको रख के और चला जाता है। उसकी बुद्धि इतनी मैच्योर नहीं हुई है, इतनी विकसित नहीं हुई है, पिताजी ये बता क्या रहा है। और उसको अविश्वास भी नहीं, क्योंकि वो अपने फादर से पूछ रहा है, लेकिन उसकी बुद्धि स्वीकार नहीं कर रही पेन है क्या वस्तु। और जब वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, फिर उसको कहते हैं बेटा या बेटी वो पेन ला उठा करके, दौड़ा जाता है और पेन उठा के ला देता है, फिर नहीं पूछता ये क्या है। तो पुण्यात्माओं अभी आपकी या ऐनी मिट्टी है, इस ऐ को मिटाने के लिए इतना ज्ञान दिया जा रहा है, सैकड़ों प्रमाण रखे जा रहे हैं आपके सामने। एक दिन आपकी या ऐ मिट जाएगी, क्योंकि ज्ञान से ही मिटेगी। वो क्या ऐ है? जैसे हम कहते हैं परमात्मा कबीर साहब है, आप सभी स्वीकार करते हो क्योंकि प्रमाण गणे दे दिए। फिर हम बताते हैं कि ये लोक यहाँ रहने का नहीं है, और ये परिवार जिसको आप मानते हो आपका नहीं है, ये परमात्मा के बच्चे आपके संस्कारवश जुड़े हुए हैं। और जो संपत्ति, जो घर, मकान, कोठी, बंगले तुम बनाए बैठे हो ये आपके नहीं है। लेकिन आप अस्वीकार भी नहीं करते, दास बोल रहा है क्योंकि आप मेरे शब्द के बच्चे हो, जिसे नाद के कहते हैं। और आपको ये अविश्वास भी नहीं है कि गुरुजी गलत कह रहे हैं, लेकिन यह बात आपकी ऐ स्थिति में है अभी तक। तो एक समय ऐसा आएगा आपको ये अपने नहीं भगवान के संपत्ति दिखाई देगी, भगवान के ही ये सब जीव दिखाई देंगे। फिर आपकी भक्ति भी दृढ़ बनेगी और आप निश्चिंत भी होगे, क्योंकि मालिक ने प्रत्येक की चिंता है। नौकर का जितना काम होता है नौकर उतना ही कर सकता है। उन बच्चों को जो उस मालिक ने देना है वो नौकर को दे देता है कि आप इनको ऐसे ऐसे सुविधाएं प्राप्त कराओ, तो नौकर का उतना ही काम है वो करवा दे। तो अभी हम मुखिया बनकर काम करा करते, फिर हम एक दास बनकर परमात्मा का जैसा भी जिसका रोल है, एक फिल्म है ये, तो इसमें जिसका जैसा रोल है उसको एक सुचारू ढंग से करें, भगवान से डर कर करें, किसी की आत्मा नहीं दुखावे, क्योंकि सब उस मालिक के बच्चे हैं। और इस मन पापी ने डांटे, जरा सा क्रोध होकर मन माने यू घर में कड़े मचवा दे एक मिनट में, उसको ज्ञान से और परमात्मा के भय से उसको कंट्रोल करें। तो अब दास तो आपको बता रहा है कि आप यहाँ बहुत कष्ट उठा रहे हो और आप इस बात से को सुन अवश्य लेते हो, लेकिन ये समझ में नहीं आता कि कष्ट कैसे उठा रहे हैं। कोई समझता है कि मैं बीमार हूँ इसलिए कष्ट है मुझे, नहीं, यहाँ जो मूल कष्ट है जन्म और मरण का, ये भारी रोग है। उसके बाद चौरासी लाख योनियों में पशु पक्षियों के शरीरों में पुण्यात्माओं कैर टूट रहा प्राणी पे। अब आप मनुष्य हो और मानव शरीर में ही आप ज्ञान ग्रहण कर सकते हो, और मानव शरीर में परमात्मा ने इतनी सुविधा भी दी है आपको कि आप अपने मकान झोंपड़ी डाल सको, गर्मी सर्दी से बचने के लिए पतले मोटे कपड़े की व्यवस्था कर सको। आप उसको छोड़कर आप भक्ति मार्ग से दूर होकर केवल यहाँ की संपत्ति जोड़न में और यहाँ कोठी बंगले बना के फोकट में माँ बनाने की ओर सी लगा लिया आपने, जो आपकी भारी भूल है। इस भूल को हटाने के लिए परमात्मा आए पूर्ण ब्रह्म, अनंत कोट ब्रह्मांड के पालक, और एक झोंपड़ी में जुलाहा बनके हाथ से काम करके कपड़ा बुनकर एक लीला करके दिखाई कि यदि तुमने भक्ति में सफल होना है, अपनी इन मनोकामनाओं को, इच्छाओं को सीमित करना पड़ेगा। समाज को देखकर आप भक्ति मार्ग पर नहीं चल सकते।
ये दूसरी बात है कि आप जैसी भक्ति करोगे वैसा फल तो आपको मिलता ही रहेगा, लेकिन मोक्ष प्राप्ति के लिए आपने अपनी सभी परंपराओं को जो हमने स्वयं बनाकर अपने पैरों में बेड़ी डाल ली, उनको समाप्त करना पड़ेगा। पैसों की आवश्यकता किस लिए पड़ती है? बड़ी कोठी बनाकर महिमा हो जावे गांव में, नगर में कि बड़ी कोठी है उनकी, बड़ा पैसे वाला व्यक्ति है, बड़ी कार हो, चलिए तेरे संस्कार में होगी ये तो हो ही जाएगी। और फिर हो जाती है मृत्यु, कोठी वाले की मृत्यु हो जाती है, कुत्ता बनकर उसी गली में बाहर बैठता है कीचड़ में, गर्मी और सर्दी में, ऊपर से वर्षा हो रही है, वो ठिठुर रहा है कोठी वाला बाहर बैठकर कोठी में। कोई अन्य ही प्राणी जो परमात्मा के बच्चे हैं वो भी निवास कर रहे हैं। कुछ दिनों में उनकी भी टिकट कटेगी, वो भी बाहर बैठेंगे गली में जो भक्ति नहीं करते। तो ये जो दुर्गति और भविष्य में होने वाले कष्ट आपका हरदम चित्त में रहने लग जाएंगे, फिर आप भक्ति कर सकते हो। ये जो दास आपको बता रहा है, क्योंकि सत्संग जो है एक ऐसा सामूहिक शिक्षा स्थल है जिसमें पहली कक्षा के बच्चों के लिए भी कुछ ज्ञान बताया जाता है, दूसरी के भी, तीसरी के भी, मैट्रिक वालों को, दसवीं कक्षा वालों को, बीए वालों को, एमए वालों को, यानी अंतिम पढ़ाई वालों को भी हिंट दिए जाते हैं। सामूहिक सत्संग के अंदर सबको ज्ञान दिया जाता है और आपको बताया जा रहा है कि आप यहाँ के वासी नहीं हो, आप सतलोक में रहा करते थे और वहाँ आपकी मृत्यु नहीं होती थी, वृद्धावस्था नहीं थी, कोई रोग शरीर में नहीं था। आज कोई वृद्धावस्था नहीं चाहता और सबकी होगी, पहले मर गया वो दूसरी बात है। और फिर बुढ़ापा भी, वृद्धावस्था भी होगी और मृत्यु भी डेफिनेट, और हम फिर भी आंख नीचे बैठे यहाँ पर। तो अभी तक तो हमें इसका विकल्प नहीं था, अब परमात्मा ने विकल्प बता दिया कि जब तक इस शरीर में रहो वो आपका मकान जो भी सीमित सा बना कर रखो, ज़्यादा बड़े की आवश्यकता नहीं। जैसा भी आपके संस्कार में कोई बड़ा भी बन गया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यानी लोग दिखावा होड़ नहीं करे, एक दूसरे ने देख कर रीस नहीं करे इन बकवादों की। कोई विवाह करता था, करता है लड़की का, उसमें लोग दिखावा पता नहीं कितना ड्रामा करता है, पॉइंट बाजे बजवाता, ये बकवाद है सारी। पहले तो हम इनको सीमित करेंगे, फिर भक्ति बनेगी।
पुण्यात्माओं, आप जो दास ज्ञान दे रहा है ये किसी डूम बाट के गीत नहीं, किसी स्वार्थी व्यक्ति के द्वारा कोई नावल की कथा नहीं सुना रखी। खुद भगवान ने आकर के ये आपकी जो समस्याएं हैं ये खुद बताई हैं आकर के, और साथ में इसका समाधान बताया। और आप जी ने बहुत दिन हो गए यहाँ कष्ट उठाते ने। अब परमात्मा कबीर जी आपके पिता हैं, सभी हम सबके, और आपके दुख को देखकर वो स्वयं दुखी रहते हैं। आपने गलती अवश्य कर दी, और जैसे एक सेब खराब हो जाती है, सेब विक्रेता को वो सेब बहुत प्यारी होती है, उसको पता है कितनी कीमती है, लेकिन खराब होने के बाद उसके पास कोई विकल्प नहीं है, उसको बाहर फेंकना ही पड़ता है। तो पुण्यात्माओं, हम उस सतलोक में रहने के लायक रहे नहीं थे, इसलिए परमात्मा ने हमें बाहर फेंकना पड़ा कि ये औरों को खराब ना करते हैं। तो अब वो कितने दयालु हैं कि शायद इनकी बुद्धि ठिकाने आगी हो, इतने कष्ट उठा करके अब मान जा मैं अब भी सीने के लगाकर सतलोक ले जाऊंगा अपने बच्चों को, वहां कभी दुख नहीं होगा, कभी मृत्यु नहीं होगी। तो इसके लिए बताते हैं, यहाँ जो परमात्मा स्वयं आए थे, एक झोपड़ी में रहा करते, घास फूस की छात बना के, लकड़ों के टांग के, और उसमें 120 वर्ष रहे और सारी सृष्टि का पालन करते थे। वो सारी सृष्टि के पालक हमें ये दिखाने के लिए कि यदि तुमने मोक्ष चाहिए, ये बकवाद छोड़नी पड़ेगी, समाज को नहीं देखना होगा, एक दास बनकर रहना होगा। वैसे तो भक्ति के लिए चाहे सेठ भी है, भक्ति वो भी कर सकता है, जैसे धर्मदास जी थे, लेकिन मर्यादा के अंदर रहकर ही भक्ति की उन्होंने। तो वो परमात्मा हमें इसलिए दिखाने आते हैं कि भाई तुम ऐसे विश्वास करके देखो जैसे परमात्मा ने एक रोल कराया। एक बिल्कुल निर्धन व्यक्ति, हैंड टू माउथ, कपड़ा जैसे रेजा कपड़ा बनाया करते थे, कपड़ा बन गया, बेच दिया। बेचना नहीं, कमाई उसकी जो मेहनताना मिलता था उसका, और जो मेहनताना उनको मिला उसमें से एक परिवार का भी पोषण किया। परिवार कैसा था परमात्मा कबीर जी का, उनकी कोई पत्नी नहीं थी, उनके कोई माता पिता नहीं थे, उनके कोई बालक नहीं थे।
क्योंकि हमारे को आज तक परमात्मा का ज्ञान प्राप्त ही नहीं हुआ। हमने श्री राम, श्री कृष्ण, राजा दशरथ के पुत्र, इन राजाओं की और भगवान बना करके केवल इनकी कथाएं सुनी थी। जो परमात्मा की कथा हमारे सदग्रंथ बताते हैं, वेद सबसे प्रमुख माने गए हैं। तो जो भगवान लीला करता है, जो उसके गुण हैं, वो वेदों में वर्णित हैं। और वो वेदों में वर्णित जो लीलाएं हैं वो केवल कबीर देव ने, कबीर साहब काशी वाले धानक जुलाहे ने कर रखी है। इस विश्व में किसी महापुरुष की ऐसी लीला नहीं जो वेदों से मिलती हो। तो कबीर परमात्मा है, पूर्ण ब्रह्म है, सत्य पुरुष है। तो ये परमात्मा को परमात्मा सिद्ध करने के लिए इतने प्रमाण आपके समक्ष बताए जाते हैं। तो उस परमात्मा ने जैसे कपड़ा बनते थे, उनका परिवार कोई नहीं था, उनके मतलब उनके माता पिता या बालक नहीं थे। नीरू नीमा नाम के एक मुसलमान निसंतान थे, पति पत्नी। और कबीर परमात्मा यानी पूर्ण ब्रह्म सत्यपुरुष सतलोक से आकर काशी शहर में लहर तारा नामक एक तालाब के ऊपर, तालाब के अंदर कमल के फूल के ऊपर एक शिशु रूप धारण करके विराजमान हुए थे। नीरू नीमा प्रतिदिन उस सरोवर में स्नान करने के लिए जाते थे। गर्मियों का मौसम था और परमात्मा को सरोवर में कमल के फूल पर पाकर वो फूले नहीं समाई घर ले आई। फिर परमात्मा ने 25 दिन तक कुछ भी आहार नहीं किया तो दोनों बड़े चिंतित हुए। विशेषकर नीमा बहुत दुखी हुई और अंत में फैसला कर लिया कि यदि ये बालक मर गया तो मैं भी साथ मरूंगी। तब कबीर परमेश्वर बालक रूप में जो उनके घर पे निवास करते थे, उन्होंने प्रेरणा की भगवान शंकर से। भगवान शंकर अपने शिवलोक से आए साधु रूप बना के। तब नीरू और नीमा से उनकी समस्या का कारण पूछा, क्यों दुखी हो तुम? उन्होंने कारण बताया कि एक बालक मिला है। नीरू नीमा उसी जन्म में पहले एक ब्राह्मण ब्राह्मणी थे, गौरी शंकर और सरस्वती उनका नाम था। गौरी शंकर ब्राह्मण का, पुरुष का, और सरस्वती उस बहन का नाम था, उसकी पत्नी का। मुसलमानों ने उनको जबरदस्ती मुसलमान बना दिया था, जिस कारण से वो अन्य ब्राह्मणों ने समाज से निकाल दिया था। पहले उनको दक्षिणा मिलती थी, वो बंद होगी तो उन्होंने जुलाहे का कार्य शुरू कर दिया था। लेकिन वो भगवान शंकर के दृढ़ पुजारी थे।
वो भले ही मुसलमान बन गए थे, लेकिन पूजा वो अपने भगवान शिव की हृदय से किया ही करते थे। वैसे तो यथार्थ ज्ञान आपको जब होगा तो हजरत मोहम्मद जी तो थे, ये भगवान शिव के लोक के एक गण थे, पुण्यात्मा थी। भगवान शिव के लोक से ही आए थे वो भी। मुसलमान धर्म टोटली भगवान शंकर के ही उस गण के द्वारा बताए गए ज्ञान पर, उनके फार्मूलों पर वो अपना भक्ति मार्ग करते हैं। तो भगवान शंकर ने आकर उनसे पूछा साधु रूप में, तब उन्होंने कारण बताया। नीमा ने कहा कि भगवान, हमारे कोई संतान नहीं थी और हमारी आयु भी साठ वर्ष से ऊपर हो गई है। अभी कुछ दिन पहले मैंने हृदय से पुकार की थी अपने भगवान शंकर की, उन्होंने मुझे कमल के फूल पर एक बालक दिया है। अब ये बच्चा कुछ खा नहीं रहा ना पी रहा है, ये मर गया तो साथ मरूंगी महात्मा जी। अब मैं इस विदाई के दुख को सहन नहीं कर सकती, ये बालक मुझे इतना प्यारा लगता है। शंकर भगवान ने कहा कि माई, वो दिखा तेरा बालक कहाँ है, लाना जरा बाहर। माई लाई नीमा उठा के, सोचा बालक को महात्मा जी के चरणों में डाल दूं, ये कुछ रहम कर दें, इनका जीवन बच जाए। इस उद्देश्य से नीमा ने भगवान शंकर के चरणों में बच्चा डालना चाहा, ऐसे चरणों में रखना चाहा, ऐसे आकाश में उड़ गए भगवान और भगवान शंकर के सिर के बराबर में आके ऐसे स्थिर हो गया हवा में। नीमा ने सोचा कि इस बाबा जी में करामात बहुत घनी।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
क्या नाम है जी आपका?
गजेंद्र कुमार तांती,
गजेंद्र जी, आप कहाँ से हैं?
जिला सुपौल बिहार से।
गजेंद्र जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सत्ताईस दस दो हज़ार उन्नीस को।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
हंसा देश में बाल जुगेश्वर जी प्रेम रावत जी से नाम दीक्षा लिए हुए थे, उसमें भक्ति करते थे। अब वहाँ पर जो है सेवा किए तो हमको प्रचार सहायक का सेवा मिला। प्रचारक, प्रचार सहायक का मतलब होता है कि प्रेम रावत जी का संदेश जो है हर एक व्यक्ति के कानों कान तक पहुंचाना, हर एक व्यक्ति के पास पहुंचाना। इसके बाद वहाँ जो है पाँच वर्ष हमने सेवा किए। इसके बाद क्या कहते हैं सेवा सहायक का हमें जो है सेवा मिला। सेवा सहायक में हमने जो है फसली सेवा का काम करते थे, मासिक सेवा का काम करते थे। उसमें जो है जितना भी नाम दीक्षा लिया हुआ था उसको प्रेमी कहते हैं। उसमें सभी प्रेमी से जा कर के महीना में जो है क्या कहते हैं रुपया लेकर के रसीद काटना, उसको कहते हैं मासिक सेवा। इसके बाद फसली सेवा होता है साल में दो बार, एक होता है गेहूं का, एक होता है धान का। धान के समय में जाते थे, हर एक जो है प्रेमी के पास उसको जो इच्छा अनुसार होता था, दस किलो, पाँच किलो, बीस किलो, पचास किलो एवं अपनी क्षमता के अनुसार से वह हमें देता था। हम जो है क्या कहते हैं केंद्र में जा कर के जमा करते थे। इसके बाद केंद्र में जमा करने के बाद उसको बेच करके जो है ना क्या कहते हैं राजविद्या केंद्र सहूरपुर छतरपुर नई दिल्ली जो है ड्राफ्ट के माध्यम से भेज देते थे।
गजेंद्र जी, आपने बताया कि आप 20 साल से बाल योगेश्वर जी से जुड़े हुए थे और वहां आप प्रचारक के पद पर भी थे, तो क्या कारण बना कि आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में आए?
बाल जुगेश्वर जी महाराज से जुड़े हुए थे, बीस वर्ष तक हमने सेवा किए, तन मन धन अर्पित करके, लेकिन हमको अभी तक जो है कोई लाभ जो है प्राप्त नहीं हुआ। जहाँ तक क्षति क्षति हुआ। मेरे परिवार में जो है लड़ाई झगड़ा कलह था बना हुआ, वह जो है दूर नहीं हो पाता था। हमारा आर्थिक परेशानी इतना था कि कमाते थे खुद, प्रैक्टिस खुद करते हैं, लेकिन जो है रुपया देखते थे बहुत, लेकिन पता चलता था कि रुपया कहाँ से कहाँ पानी की तरफ बह गया, इसका पता नहीं चलता था। घर में इतना आर्थिक आर्थिक तंगी था कि हम जो है खुद परेशान हो गए थे कि अब जो है लगता है कि जीना हमको बेकार है इस धरती पर। इसके बाद जो है दो हज़ार चौदह में Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj का शिष्य हमको मिला। उसने कहा कि आप जो प्रेम रावत जी से नाम दीक्षा लिए हुए हैं, यह काल का भक्ति है, आप इस भक्ति को आप छोड़ करके Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj की शरण में आइए, आपका हर एक नाम लेते ही सारी परेशानी दूर हो जाएगा। या एक एक चीज़ करके विस्तार से बताया। बताने के बाद हमने जब सर्च किया ना तो सारा का सारा जो है ना परमात्मा जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जो बता रहा था वह बिल्कुल सही बता रहा था, वह बिल्कुल काल का भक्ति था। मैंने मन ही मन प्रार्थना किया कि हे मालिक, अगर अगर यह मेरा परेशानी दूर हो जाता है तो मैं आपसे नाम दीक्षा जो है जरूर जो है लूँगा, आपका शरण जरूर ग्रहण करूँगा। Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj से मैंने मन ही मन प्रार्थना किए, लेकिन पता नहीं किस जन्म का चूक था कि परमात्मा मेरे बातों को सुन लिया और जो है जितना परेशानी था वो उसको जो है ना बिल्कुल जो है दूर कर दिया। मेरे घर में जो है लड़ाई झगड़ा था, केस मुकदमा बहुत चल रहा था, लेकिन हम देखे कि केस में हमको जजमेंट हुआ, हमको जजमेंट होने के बाद तब जो है हम जो है संकल्प लिए कि अब जो है Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से नाम दीक्षा जो है प्राप्त करेंगे। संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा प्राप्त किए।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ हुए?
Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद पहला तो लाभ ये हुआ कि हम जो है तंबाकू खाते थे, पान खाते थे, दिन में लगभग जो है दस किलो पान खा जाते थे। खैनी का तो छोड़ दीजिए कि अन्न अन्न गिनत है, सुबह से शाम तक में कितने बार खाते थे तंबाकू तंबाकू। लेकिन परमात्मा के दया से सबसे पहला लाभ तो यही हुआ कि नशा जो है छूट गया, नशा मुक्त हम हो गए। दूसरा लाभ हुआ कि हम लोग जो है क्या कहते हैं हिसार जो है तारीख पर जा रहे थे, तो जैसे वहाँ पर क्या कहते हैं दिल्ली मेट्रो स्टेशन से उतरे आश्रम के और जैसे गए तो मेरे छाती में यहाँ जो है दर्द होने लगा। दर्द होने लगा इतना कि वो इतना बड़ा जो है ना गोल सा उग गया था, या अब हिम्मत नहीं करता था कि हम जो है आश्रम तक पहुँचे। लेकिन मन ही मन हम जो है मालिक से प्रार्थना किए कि हे हे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj, हम आपके शरण में आए हैं, मुझे क्या हो गया। अगर ये यह खबर मेरे परिवार में जाता है तो लोग जो है बहुत ही तरह का भला बुरा जो है कहेंगे। धीरे धीरे करके जैसे आश्रम में गए, आश्रम में गए, आश्रम में जाने के बाद जो है जैसे दंडवत है प्रणाम किए परमात्मा के शरण में, मेरा ये जो है ना छाती का दर्द या ये इतना बड़ा जो उगा हुआ था छू मंतर हो गया। लगा कि हमको परमात्मा ने ऑपरेशन कर दिया, मेरा हार्ट का बीमारी जो है ठीक कर दिया। इसके बाद जो है क्या कहते हैं हमको जो है बवासीर हो गया था। बवासीर में बहुत तरह का दवाई खाए। सबसे पहले तो अपना प्रैक्टिस खुद करते हैं, अपने से खाए दवाई नहीं ठीक हुआ, अपने से सीनियर जो है डॉक्टर जो है उसको बताए कि सर ऐसे ऐसे बात है, बवासीर ठीक नहीं हो पा रहा है, अब अब जो है क्या करें। उसने कहा कि ये दवाई लिखते हैं आप जो है खाइए। दवाई जो है लिखा, खाए, तीस दिन तक खाए। तीस दिन के बाद जो है ना इतना जो है मतलब और जो है खाने के बाद जो है बीमारी बढ़ गया, आया क्या कहते हैं माथा चक्कर देने लगा, क्योंकि ब्लड जा रहा था, खूनीवादी बवासीर था, ठीक ठीक नहीं हो पा रहा था। अब लगता था बड़ा डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। ठीक अचानक मेरे मन में आया कि Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से प्रार्थना लगाना चाहिए। हमने जो है प्रार्थना जो है लगाए। प्रार्थना लगाने के बाद जैसे ही परमात्मा ने वहाँ से आदेश किया, दया किया, 24 घंटा के अंदर मेरा खूनीवादी बवासीर जो है ठीक हो गया। आज तक जो है ठीक है, हम जो है तंदुरुस्ती है, किसी तरह का दिक्कत नहीं है, आर्थिक परेशानी नहीं है। इसके बाद मेरी पत्नी को एक समस्या थी लिकोरिया का। लिकोरिया का हम भी बहुत दवा दिए थे, डॉक्टर को भी दिखाए थे, अल्ट्रासाउंड भी करवाए थे, लेकिन जो है दवाई देने के बावजूद जो है सब जो है निसफल हुआ, बेकार चला गया। पूरे परिवार में सब जो है नाम दीक्षित नाम दीक्षा ले लिया। इसके बाद मेरी पत्नी का जो है लिकोरिया ठीक हो गया, अभी जो है बिल्कुल ठीक है। इन सब परेशानी के बीच में मेरा स्थिति इतना ख़राब था, कहने के लायक नहीं है, सुनने के लायक नहीं है। रात में सोते थे तो नींद नहीं आता था कि कल क्या खाएंगे। कमाते थे खूब, पैसा देखते थे खूब, लेकिन पैसा जो है रहता नहीं था। लेकिन परेशानी को जो है Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj ने मेरे परेशानी को सुना और जो है यह परेशानी जो है छू मंतर के तरह जो है दूर हो गया और जो है मेरा आर्थिक स्थिति सब ठीक है, मेरा परेशानी दूर है, जो भी घर में कलह था वह भी दूर है।
गजेंद्र जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले, तो जो दर्शक आज आपको टीवी पर देख रहे हैं, खास करके हंसा देश पंथ वालों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं खासकर हंसा देश पंथ वाले से मैं यही कहना चाहता हूँ कि मैंने हंसा देश पंथ वाले का बहुत प्रचार प्रसार किया, हजारों का हजारों मैंने जो है उसको जिज्ञासु को तैयार करके उनका शिष्य को नाम उपदेश जो है दिलवाया। मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ कि आप Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के शरण में आइए। वह धरती पर अवतार जो है स्वयं परमात्मा है। इसके सिवा पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में कोई भी Jagat Guru Tatvdarshi संत अवतार नहीं है। और जितना भी इस धरती पर संत है वह ढोंगी है, पाखंडी है, उससे कुछ होने वाला नहीं है। वह काल का ज्ञान जो है देता है और जो है काल का ज्ञान ही नहीं देता है। ज्ञान लेने के बाद जो है उल्टे जो है घर से उसको चंदा के रूप में जो है महीना महीना जो है क्या कहते हैं रुपया देना पड़ता है। अगर आप नहीं दे पाते हैं तो आप जो है क्या कहते हैं उसका जो है भगत नहीं कहलाते हैं, आपको जो है नीचा के श्रेणी में गिना जाता है। मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ, हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूँ कि आप जो है नकली ढोंगी पाखंडी को त्याग करके Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जो धरती पर अवतार परमात्मा के रूप में आए हुए हैं उनके शरण में आइए, उनसे नाम दीक्षा ग्रहण कीजिए और जो है चंद तरह के कष्ट दुख तकलीफ से आप जो है दूर हो जाइए।
गजेंद्र जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ली जा सकती है?
Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के लिए चैनल पर प्रत्येक दिन सत्संग जो है आता है, उस पर नीचे पीली पट्टी आता है। पीली पट्टी पर जो है Mobile number, contact number, WhatsApp number रहता है, उस नंबर पर आप जो है कांटेक्ट करके जो आपका नज़दीकी नाम दान केंद्र है उस पर संपर्क कीजिए। यह नामदान केंद्र पूरा वर्ल्ड में हर एक ज़िले में है, उनसे संपर्क करके या नज़दीकी नामदान केंद्र से आप जो है नाम दीक्षा प्राप्त कीजिए और अपना कल्याण करवाइए और जगत का भी कल्याण करवाने का संकल्प लीजिए।
धन्यवाद जी।
सत साहेब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।